हेलो फ्रेंड्स आप सबका सुआगत है हमारे चैनल में डिसेंट फनीचर यहां पे चेंबूर में हमने पूरा घर का इंटीरियर किया है जो इस वीडियो के वीडियो में हम आपको दिखाएंगे यहां पे हम एक शूरेक बनाया है इसके अदर काफी अच्छा स्टोरेज का ऑप्शन दिया हुआ है यहां पे जो कैबिनेट दिया है इसमें एज़ेस्टिबल शेल्फ है इसको हम एज़ेस्ट कर सकते हैं और यहां पे हमने एक कुशन द लगाया है इसके अंदर जादा से जादा सेंडल्स और शूस आ जाएंगे काफी अच्छा स्टोरिज मिल जाता है आपको यह शूरेक डिजाइन में है इसका कलर ऑप्शन आप अपने हिसाब से कस्टमाइज करा सकते हैं है इसका बहुत अच्छा इसका लोग है यहां मन्द बनाया है वाइट मैटैलिक संदमाइके में है इसका लोग काफी अच्छा है पीछे हमने अक्रेलिक डिजाइन दिया है इसमें ड्रावर स्लेट और नीचे भी कैबिनेट ऑप्शन दिया है स्टोरिज के लिए सॉफ्स्टोस फिटिंग यूज किया है इसका भी ऑप्शन है आप एडिशनल लाइड भी लगा सकते है इसके अंदर डेकोरेशन के लिए बहुत अच्छा इसका लूग है इसे देख सकते है यह हमने टीवी पैनल बनाया है जो लोवर्स को हमने डेको फिनिश किया है नीचे भी हमने जो पैनलिंग किया है ड्राव के ओपर वो भी डेको देको फिनिश है बहुत अच्छा इसका लूग आता है और दिखने में में ancम ये मंते में अचार मिट कान्स्रइबल बनाया है जो लोवर्स के अच्छा फिनिश मेई के पैनल में आल जो है इस पर खर्शार इस लिका एजलेAl variety योग है सकते हैं इसको हम डाइनिंग में भी कनवर्ट कर सकते हैं इसको डाइनिंग में कनवर्ट करना इसको डाइनिंग में कनवर्ट करना इसे लोग बैठ के आराम से इनर कर सकते हैं यह हमने सिटिंग अरिजमेंट डिया है जिसमें आपको स्टोरिज भी मिल जाएगा यह पफी में इसका सिटिंग का जो हाइट है इसमें फॉर्म का वो तीन इंची रखा है जो काफी कमफर्डेबल होता है और इसमें जो मैकनिजम यूज किया है वो सॉफ्ट क्लोज है जैसा कि आप देख सकते हैं वीडियो में काफी स्लो बंद होता है और यहां हमने एक सोफा कमबेड बनाया है एल शेप में जो काफी कमफर्डेबल है यह हमारा लाउंजर है काफी अच्छा है रिलैक्सिंग साड़े पाच फीट का बनाया है वाल के हिसाब से पीछे एजिस्टिबल हैड्रेस दिया हुआ है जैसा आपको चाहिए वैसा वो ले आप इसके अंदर आपको पुरा स्टोरेज मिल जाएगा काफी अच्छा स्टोरेज है पर चैन Megal का में यह सब्सक्राइबय जैता है यहां हमने कंबेड का ओक्शंग मिया की यह पुलाउट बैड बार इसी तरीके से कर सोफा कमब्ैड यहां है से एक चैनरे निFA हैं बहुत अच्छा इस्पेस मिलता है इसमें दो जन अराम से सो सकते हैं इसका अंदर-अंदर स्पेस होता है साड़े 6 फिट बाई साथ फिट का अंदर-अंदर का बैड़ गाई स्पेस मिलेगा आपको बाकि साइज जो है वो किस्टमाइज करा ज़िए अब हम आपको दिखाए किया है गोल्डन से हाइलाइट करते हुए जो कि आप देख सकते हो काफी अच्छा लूक है इसका हमने साइडों में भी गोल्डन दिया है यह इसका इसका इफ्लेक्शन वाल पे आया है लाइट का और का अच्छा लूक देगा यह यहां पे आपको फुल हैड्रोलिक स्टो इसके साथ पूरा पाटी आउड जाता है अंदर काफी स्टोरेज आ जाएगा आपको नेचे हमने बेस भी गोल्डन दिया है बहुत अच्छा लूक दे रहा है फ्लोर पे रिफ्लेक्ट होके परफेक्ट रेशिंग टेबल यहां हमने साइड में छोड़ा सा रेशिंग काफी अच्छा है इसके अंदर भी हमने जो कैबिनेट रखा है वो शेल्फ रखा है वो एजिस्टेबल है जैसा चाहिए वही साप इसको एजिस्ट कर सकते हैं यहां पर एक ड्रॉ मिल जाएगा आपको चोड़े सामान रखने के लिए नीचे आपको काड़ेट मिल जाएग बड़े सामान रखने के लिए यह हमारा स्लाइडिंग डोर सेलिंग टश वार्ड रूब है इसका बीडिजाइन हमने बैट से मैच करता हुआ बनाया है गोल्डन हाइलाइटरिंग के लिए यूश किया है काफी अच्छा काफी स्मूथ फिटिंग यूश किया हमने यहां पर आपको एक तिजोरी मिल याती है बड़ी तिजोरी इसमें आप गोलिज का सेफ अगेरा रख सकते हो यह एक नॉर्मल ड्रॉ है पर हमने लॉक वाला ड्रॉ दिया हुआ है एक और खास बात है इस वाड रूब में इसमें हमने एक हाडन लॉक भी रखा है लॉकर र आप आप अपर हमने दो ड्रॉ दिया है इसके अंदर हैंगर का भी ऑप्शन दिया हुआ है इस पर भी आप कस्टमाइजेशन करवा सकते हैं जैसा आपको चाहिए कंपार्टमेंट लॉक ने लिगा है इसारा चीज हम खुद मैनुफैक्शिरिंग करते हैं आपको जैसा चा सकते हैं इस पर हमने डिजिटल संद्माइब का यूज किया हुआ है यहां से देना चाहिए लाइट पर काफी अच्छा इफेक्ट देता है जैसा कि आप देख सकते हैं यह हमने एक छोड़ा सा कैबिनेट बनाया है यहां पर दीवी बेस बोलते हैं इसे यहां पर हमारा वा ताकि लगे नहीं अगर आपको हमारा काम अच्छा लगता है तो आप हमें कॉंटेक कर सकते हैं हमारा नमर्ण